ये मोदीब, he committed an anti-national act? इतना ही क्लिप वाइरल हो जाएगा से? किसान आंदुलन, आपको भी लगता है कि प्रायोजित था? अफकोर्स प्रायोजित था. क्या गलत कावे कंगनाने? तो वाशिंग मशीन ऐस है, बीजेपी? ने, दोवी घाट. ये मेरा सुप्रीम कोर्ट के फैसले से, तीन साल पहले का ये मेरा फैसला था, जो कि कुई सुनती है. जापो राखे साईया, जेल में डाल सकें. किसान आंदुलन, आपको भी लगता है कि प्रायोजित था? प्रायोजित का मतलब दो हो सकते हैं, इसमें एक तो अफकोर्स प्रायोजित था, ओपोजिशन, देखिए, सबसे बड़ा हिप्रोक्रेट ओपोजिशन है, लेकिन मैं ओपोजिशन को क्यो गाली दूँ, ठीक है, बहुत गाली देता हूँ, बट पॉइंट इस, पिछले 10 सा को आप गाली देते हैं, आप नहीं मैं बीजेपी के लिए कह रही हूँ, कॉंग्रेस नेताओं पर इतने आप सवाल उठाते हैं, इन चुनावों में लगातार कॉंग्रेसी बीजेपी में आए, उनको टेकेट मिला, और फिर आप एक्स्पेट करते हैं कि लोग पागल है, तो अब वही है ना कि मुझे एक इंटर्व्यू बता दीजिए, नरेंदर मोदी जी ने इस इलेक्शन से पहले सतर इंटर्व्यू दिये थे, एक महीने में, दस साल तक कोई एक प्रेस कॉंफरेंस नहीं दी, एक दी थी शायद, और अभी सतर इंटर्व्यू दिये, किसी भ स्कृप्टेड नहीं था, ये मुझे बाद में भी पता चला, इडिस टू, प्याम ने कभी दिया नहीं कि ये क्वेश्चन पुछण पुछा वो चाट शाट नहीं होती है, जिस तरीके की बाते होती है, अब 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 एस आई नो मैंने दो तीन लोगों से पता लगाया, वो नहीं था, तो वो इंटरव्यू जो है, वो स्कृप्टेड नहीं थे, ये मेरे को पता चला, I don't know how true that is, but अपने ही लोग है, ये प्रॉब्लम है, किसी ने उनसे ये सवाल पूछा, किसी ने नहीं पूछा ना, जो आप अभी पूछ रही है, ये सवाल जरूरी है, किसी ने पूछा कि, आप ने लुपूर को क्यों सैख किया, क्या गलत काः दा नुपूर ने, कोई ये सवाल ने पूछ रहे है, कोई ये सवाल ने पूछ रहे है कि आप एक शाम को कहते है, कि Ajit Pawaar जो है, सक्तर हजार करोड का घृटाला के है, अगले दिन वो आपके सरकार में 70 inTV, everyone asked them. तो वाशिग मशीन है सर, BJP? नहीं, दोबी गात. दोबीगात. वाशिग मशीन, वह बेभीजुट एक गिड्स, लेजंद्स, जर्जंद्स. अब ये लेजंद्स कुस्त पर आगई. आपने देखा हो गाउस पे सब लगे में ऐसे कर रहे हैं, but that's the tragedy of this country, you know, people aren't asking these questions, people are leaving it to the opposition to ask these questions, but opposition is worse than the government in this department, opposition is not very hypocrite than, he is talking about farm reforms, India के greatest reforms, it was farm reforms, I congratulated Narendra Modi, डंके की चोड पे खड़ा होके रूफ टॉप से, इतने बड़े रिफॉर्म आज तक कोई नहीं लाया था, धाइसो मिलियन जो वर्क फोर्स है, फॉर्टी फॉर परसंट अफ इंडियाज वर्क फोर्स, विच इस फाइट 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 रिफॉर्टे सीचने को, धर झायक बारिफॉर्म था बारफ शाइट फॉर्म आज था ची साथ्वर्म्न फॉर्म्न suicide in the last 10 years 81 percent of farmers and cropland is not insured पानी नहीं है सीचने को elements बारिश आती है बरबाद हो जाता है ओला मतलब this needed reforms and Narendra Modi brought those reforms but तब ही तो कहता हूँ opposition से जादा जाहिल और मैंने लोग नहीं देखे sorry इसका exact मुझे मतलब नहीं पता है इस word का पर ये दिमाग में आयो तो मैंने यूज कर लिया हो सकता है गलत जगा बैट गया हो but ये तीनो reforms वर्बटिम opposition के manifestos में थे वर्बटिम 2019 के congress के number 11 number 19 में तो पुरा देख चुका हूँ मैं अच्छा पहला reform ये था मोदी का कि APMC जो government mandis है उसमें farmers अपना बेचना चाहें तो बेचें जो की कर रहे थे पर private mandis में भी बेच सकते हैं क्यों ना बेचे भाई कोई आप businessman है आपने कोई product बनाया आपको कैसा लगएगा कि सरकार के नहीं तुम्हें Amazon पर नहीं बेचने देंगे हम हम सरकारी website पर बेचो जो की 24 गंटे में से 50 minute काम करती है बाकी नहीं करती बुट द बिजनसमें लाइक इट नो तो हमने क्यों सोच लिया कि farmers would like it हम कौन होते हैं भई मतलब फार्मर बिजनसमें नहीं है वही न मनोच कुमार के गाने सुन सुनके धर्ती सोना उगले farmers खुद कह रहे हैं they were crying out for these reforms farmers को दिये नहीं हम we know better than farmers क्यों भई तुम कौन हो पहला reform यह था Congress तो चाहती थी उनका manifestation APMC को हटा देंगे मोधी ने कम से कम choice दी थी Congress was saying APMC हटा दो private Mandis में डालो number second था कि Essential Commodities Act के emergency provisions वो हटा देंगे यह बहुत ज़रूरी था क्यों क्यों क्योंकि हमारा 74 million tons of Indian produce goes waste every year 70 million tons क्योंकि go down नहीं है हमारे पास go down क्यों नहीं है क्योंकि यह bureaucratic setup कभी भी storage को holding में बोल देता था storage होती है एक चीज उसको bureaucratic speak में आपने holding क्या दिया तो आप पे non-bailable warrant डाल दिया कि यह तो hold कर रहा है तो कोई भी business man कोई भी farmer 24 hours state of the art go down बनाने में अपना पैसा वो खर्श नहीं करना चाहता था है कल को सारकार क्या तो मोड कर रहा है तो क्यों करेगा वो क्यों बनाएगा as a result हर produce perishable था आपने देखा होगा कितने किसान यह भिंडी सड़क पे गिरा दी भूद गिरा दिया because they could not store it अभी भी हमारे पास हमारा annual productivity जो है वो 321 million tons of food grain है per year 321 million tons हमारी storage capacity is 145 million tons अधा हमारे पास storage के लिए नहीं facility 150 million tons we don't have facility to store यह reform था second यह कॉंग्रेस के manifesto में था third reform था contract farming भई आप आप आपने एक entity business enterprise है कोई आपके पास इंवेस्टर गया कहता यह product आप बनाओ यह business में चलता है नहीं चलता है निल्कुल क्यों नहीं चलना चाहिए चलना चाहिए यही मुदी ने का कि farmer के पास भी आप कोई company जाये कही आप क्यों wheat और rice ओगा रहे हो सब करें आप coffee ओगाओ आप यह crop अगाओ ठीक है contract farming obviously it's a produce the farmer should be free to choose whatever he is growing anybody should be free to approach the farmer to make sure or to want whatever he he needs to be grown it's common economics free enterprise यह congress के manifesto में नहीं था यह congress ने implement किया वा था पंजाब में जब अमरिंदर सिंग थे contract farming act बनाया वा था अदानी अंबानी को पैसे दिये वे थे अब आप मुझे बताईए तीनों reform जो हर manifesto में थे opposition party के Modi लाया Modi ने सोचा होगा यार मुझे opposition बहुत गाली देता है इस बार तो प्यार से हार पहनाएगा क्योंकि यह BJP के manifesto में नहीं थे यह तीनों reforms क्यारा मैं वो उन्होंने सोचा होगा मैं वो कर रहा हूं जो opposition चाहता है करें हम नहीं चाहते हो तो वो तो हार पहनाएंगे और देखो क्या किया फिर एक साल तक पूरा सारे हाइवेज रोग दिये दंगा फसाद इतने लोग की जान गई दंगे हुए दिल्ली में आपने देखा वो क्या हुआ था रिप्लिक दे पे एवरी दे एवरी दे फोर ए येर नेशन सफ़र्ड एन एकनोमिक लॉस फ्री एफ थाउसंद क्रोर्स एवरी दे फोर ए ये सारी हाइवे पर दुकानिती सब बंद हुए अपर सिंगू बॉडर ये सब जो भी है क्या हुआ उसका है एट दिये पासले पड़े फार्म लॉज रिपील कर दिये साड़ेस देश देश कंट्री एंटी नैशनल एक था ये लोग क्याता है तुमने तो मोदी को एंटी नैशनल किया दिया मोदी ही कमिटेड एंटी नैशनल आप इतना ही क्लिप बाइरल हो जाएगा सरे आप मुझे पिटवाएंगी परले रुलाय रुलाया था नहीं बट आप लॉजिकली सोचि वो आदमी ऐसे रिफॉर्म ला रहा है जो कि हमें अब मैंने आपको बता है ना हम थ्री ट्रिलियन एकॉनोमी बन गए भई वोट मैटर्स इस नॉट पॉपुलेशन देंसिटी लाइकवाइज वोट मैटर्स इस नॉट जीडिपी वोट मैटर्स इस जीडिपी पर कैपिट जीडिपी आप जितना भी थ्री ट्रिलियन के लिजे हमारा पर कैपिटा रैंक 136 ते श्रिलंका जे पीछे यह रिफॉर्म्स चाहिए थे कि हम 10-15 साल में मिडल इंकम एकॉनमी बन जाए हमारा जीडिपी जो अभी 200 डॉलर है वो 10,000 डॉलर बन जाए 1500 डॉलर बन जाए सार यह चाहता था पर यू टन मारा ऑपोजिशन तभी तुम्हें क्या था मोदी जी ब्लेस्ट है उन पर ना कृपा है पहले कोई थे बाबा जो कृपा करते थे मैं उनका नाम भूल गया समोसी के साथ लाल चटनी वाले नाम या त्रिकॉन बहुत चाहते थे मेरे वो क्योंकि वाज़े से मैंने घर पर वह तृकॉन पराथे खाने बनवाने शुरू कर दिये उन्हें का थे चकोर पराथे मत बनाओ तृकॉन बनाओ कृपा बने रहे तो अब यह मोदी जी पर कृपा है क्योंकि यह सोचते होंगे कि भई और यह सोचते नहीं सच है जो जो इन्होंने के हिथ में स्टेप्स लिए जो जो बहुत लिए बहुत लिए मैं उनका सबसे बड़ा प्रशंसा कर रहा हूं इस केस में टॉइलेट्स बनाए वाटर टैप कनेक्शन बने उजवला कनेक्शन हुए औरॉप हुआ उसके बाद बाला कोट स्ट्राइक हुई CAA 370 अब्रोगेश लेकिन सर एक बात बताईए अगर सरकार कोई कानून लेकर आ रही है यह मोधी चाह रहे हैं कि यह चीज़ आए और उसको लेकर लगभग एक साल तक प्रदर्शन हुआ तो यह भी तो सरकार का फेलियर है कि आप किसानों तक अपनी बात नहीं पहुंचा पाए और है यह बताईए किसान कुछ कह रहे हैं आपने सुनी नहीं अपने कुछ आप पॉलेसी लाए और आप कह रहे हैं आप अने सुनी साप साल बात किसानों की बात нуться आए और मैं बताऊ हूं सबसे ब्सक्र को मैं कभी भी उन की बात को वैल्यू नि नीकिम की इन रही ख झाझ को यह फंक्शन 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 यह फंक्शन फंक्शन सो हिपोक्रिसी हिमोग्लोबिन का content से जादा हिपोक्रिसी को एक इस अगलिजिबिलिटी हो एक politician बनने की शाइद नहीं यह है ठीक है तो मैं उनकी बात पर I don't blame them, उनको election जीतना है, किसी को भी, इतनी सारी scheme, सब everything is oriented towards winning, सबसे दुखत बात ये थी, Supreme Court ने farm laws को stake कर दिया, Supreme Court ने ये, दुखत बात ये नहीं है कि politician U-turn मार गया, कि politician से उपर जो मैं आदमी को, लोगों को समझता था, entity को समझता था, Supreme Court, उन्हों ने इतनी वाहियाद बात कही और अब मैं कह सकता हूं, मतलब, Contempt of Court लग जाए, जो भी है, साही ने मुझे बचायाए, वही मैं कह रही हूँ, एक तो आप पे लगी गया था, साही है, तो जाको राखे साही है, जेल में डाल सके ना कोई, तो मैंने ये तब भी कहा था, कि चीफ जस्टिस अफ इंडिया को जेल में डालना था, ये पता निए, ये आप काट दिये, बरना आप भी जेल में जाएंगी, मैंने कहा था, इसको एरेस्ट करो सबसे पहले इनको, क्योंकि उन्हों ने पता क्या का, कि हमें सिर्फ जो फार्म लॉज के अगेंस्ट हैं, वो दिख रहे हैं, हमें प्रोटेस्टर्स दिख रहे हैं, वो नहीं दिख रहे हमें किसान, जो कि they are for the farm laws, what did the Supreme Court want? कि धाईसो मिलियन जो फार्मर्स हैं, जो तेलेंगाना में, उडिसा में, तमिलनाडू में फार्मिंग कर रहे हैं, farm produce होगा रहे हैं, वो सब छोड़ छाड़ के, bus लें, train लें, बुलक काट लें, और तिलक मार्क पे आगे धरना लगाएं, ऐसे democracy चलती है, आपका क्या काम है, आपका काम है, रेलाइस करना देश के हित में क्या बात है, लोग आप से क्यों बोले देश का हित में क्या, आपको समझ में नहीं आरी बात, और जब रिपील हुए न, उसके एक हफते बाद, Supreme Court की कमिटी की रिपोर्ट ही आई, Constituted कमिटी, कि 80% of farmers and farm lobbies वर फॉर्डी फार्म रिफॉर्म तो ये बात बाद में समझ आई है, क्या देश आप इब बताई है, अब मैं काऊं कि हम बनाना रेपबलिक थे, जब से रेपबलिक बने, अब मुझे गाली पड़े फिर, अच्छा और दूसरी बात, ये बार-बार जो रेट्रोस्पेक्ट है, ये वेरी इरिटेटिंग थिंग हो गई हमारे देश में, मैं लॉयर नहीं हूँ, लेकिन ये common sensical बात है, आप कोई भी act लाते हैं तो अब वो रेट्रोस्पेक्टिवली शुरू हो गया है, वो लागू, क्यों भाई, is there such a thing called law in this country, or look at the hypocrisy, Supreme Court का वो Vodafone का tax का case था, आप जानते होंगे दस साल पहले का, सरकार ने कहा रेट्रोस्पेक्टिवली दे, which is wrong, कोई भी company है, भले वो कुछ गलत काम कर रही है, वो किसी policy को लेके ही तो गलत काम कर रही है, आपने legalize करी भी है वो policy यार, अगर वो कल को policy गलत हो जाए, तो उस company की क्या fault है, आपकी fault है, क्योंकि आपने legalize करी हुए, आपने legalize करी है, तो वो पिछले 15 साल से जो policy follow कर रही है, वो क्यों उसका भुकताना करे, तो Supreme Court struck it down, retrospectively हम अलाव नहीं करेंगे, great, अब देखे Supreme Court ने mining leases पे क्या कहा है, state में, जो जहारकंड, ओडिसा वगेरा पे, इनों Supreme Court ने कहा है, कि आपकी policy गलत थी, ये सारे states को भी mining royalty मिलनी चाहिए, minerals की, great, मिलनी चाहिए, डंक से मिलनी री जो भी है, इनोंने कहा, retrospectively मिले, अब 20 साल की royalty, center से क्या दिया, ये दो retrospectively, मतलब ना सर ना पैर, जो जिस किसी के मन में कुछ आता है, वो बोल के चला रहा है, तो मैं क्यों ना बोलू हूँ, जो मेरे मन में आ रहा है, मेरे कोई क्यों डांट पढ़ती है, मेरी ये समझ में नहीं आता, तब retrospectively ठीक है, अब एक और example देता हूँ मैं आपको, ये electoral bonds पे, Supreme Court का correct decision था, उन से पहले मैं कहा चुका था, anonymous electoral bonds is wrong, it is illegal, क्योंकि, anonymous जब आप कोई भी donation मांग रहे हैं, या आप आपने एक channel शुरू कर दिया, तो आप जो भी करे anonymously, मेरे को उससे कोई लेना देना नहीं है, लेकिन अगर आप मेरा vote मांगने आये हैं, तो मैं बीच में आगे, मैं एक entity बन गया, मान लीजे, कोई पॉलिटिकल पार्टी आके हम से वोट मांगे कहें, कि हम ना इस फॉरेस्ट को हम बिल्कुल ऐसा ही रखेंगे, आप हमें वोट दे, मैंने का हाँ रखेंगे, हमने उनको वोट दे दिया, वो जीत गए, नेक्स दे आने के बाद, वहाँ पे माइनिंग बुल्डोजर उने शुरू कर दिया, माइनिंग कमपनी लीज दे दिया, मैंने का ये क्या कर रहाँ आप, पता चला कि किसी माइनिंग कमपनी से, उस पॉलिटिकल पार्टी ने दस हजार करोड पैसे लिये थे, अनॉनिमसली, हमें नहीं पता चला, तो इस रॉंग, इस इम्मॉरल, हमें पता चलना चीद हो, उसके बाद मैं डिसाइड करूँ, आपने दस हजार करोड रुपे इस माइनिंग कमपनी ने दिये, शुड आए वोट फो इस पॉलिटिकल पार्टी, यह तो कलको वाँ फोरेस्ट ही रखेंगे, लेकिन हम से यह चीज छुपाई गई, तो अनॉनिमस एलेक्टोरल बॉंड वर गुड, बट अनॉनिमस एलेक्टोरल बॉंड वर कम्प्लीटली रॉंग, यह मेरा सुप्रीम कोट के फैसले से, तीन साल पहले का यह मेरा फैसला था, जो कि कोई सुनता नहीं, मेरी भीवी खुद नहीं सुनती मेरे पारे मेरे फैसला कॉन सुनेगा, यह मैंने दे रखा था, सुप्रीम कोट ने कहा यह होना चाहिए, लेकिन सुप्रीम कोट ने क्या कहा, कि जिन जिन लोगों ने आपको पैसे दिये उन उन लोगों के नाम पब्लिक करो पिल्कुल मतलब यह क्या चल रहा इस देश में उन्होंने पैसे क्यों दिये अनॉनिमिटी पे अगर यह क्लॉज नहीं होता वो क्यों पैसे देते पार्टी इसको यह तो आप वो क्लॉज ना रखो तब कोई दे कि हायर वी डोंट कैर जैसे 60s में स्वतंता पार्टी बनी एक तो टाटा जियाडी ने कहा नहरू से पहले जियाडी नहरू को पैसे देते थे ओपनली उन्होंने कहा यह नही राजाजी बना रहे हैं कर दो दो पार्टी उन्होंने स्वतंता पार्टी आप जो आपनली जैसे जियाडी नहीं जीए जिए जियाडी नहीं हम इनको पैसादे ना चाहते हैं अपने लेगलाइस कि आप यह यह राणिमस डोनल अब सुप्रीम कोट कह रहा है कि नहीं उनके नाम डिकले है और सरकार चुप है क्योंकि मैं वो ही अब मैं सरकार के लिए भी कहा हूँ चार नीमू नी चोड़ की भी दूज इतना नी फटता आगे के लाइन समझ को आगे के लिए